महात्मा गांधी और पहले तो मैं हर बार की तरह माफ़ी मांग लूं कि मैं अब तक मराठी बोलने लायक नहीं सीख पाया हूं। समझ जाता हूं आप लोग जो बात करते हैं, लेकिन बोल नहीं पाता हूं, तो हिंदी में बोलना मेरी मजबूरी है। महात्मा गांधी को लेकर पिछले कुछ समय में एक अजीब सा माहौल बना है। एक तरफ तो हमारे प्रधानमंत्री या कोई भी बड़े नेता जब बाहर जाते हैं तो मंच से खड़े होकर कहते हैं कि मैं गांधी के देश से आया हूं, मैं बुद्ध के देश से आया हूं। और दूसरी तरफ यह होता है कि उनकी जो पैदल सेना है वो लगातार गांधी के ऊपर कीचड़ फेंकती रहती है। अभी पिछले दिनों बीबीसी ने आ, मुझे फ़ोन किया और मुझसे कहा कि रणजीत सावरकर साहब का एक बयान आया है। रणजीत सावरकर आप जानते हैं, विनायक दामोदर सावरकर के पोते हैं, मुझसे बेहतर आप लोग जानते हैं। तो उनका बयान ये आया है कि गांधी जो है, महात्मा गांधी देश के राष्ट्रपिता कैसे हो सकते हैं? देश तो हमारा हजारों साल पुराना है और किसी देश का कोई पिता कैसे हो सकता है? आधी बात उनकी सही है कि देश हमारा हजारों साल पुराना है, आधी बात देश का पिता वैसा नहीं होता जैसा बाप का, बेटे का बाप होता है। पिता का सिर्फ इतना ही अर्थ नहीं होता। आज हम बात करें, जब मैं बात करूंगा तो मैं कोशिश करूंगा ये समझने की भी और आप लोगों से डिस्कस करने की कि राष्ट्रपिता कैसे कहा जाता है, क्यों कहा जाता है, राष्ट्रपिता का अर्थ क्या होता है, उसका वैचारिक अर्थ क्या होता है, इस पर बात करूंगा। तो मुझसे कहा गया कि जरा ये देख लीजिए कि आप राष्ट्रपिता क्यों कहा गया, उनको कैसे कहा गया और राष्ट्रपिता क्यों कहा जाना चाहिए। तब तक जमवंत भाई का फ़ोन भी आया कि ऐसे ऐसे कार्यक्रम है और इस विषय पे आपको बोलना है। तो मैंने थोड़ा नए तरीके से खुद को रिफ्रेश कर लिया, थोड़ा सा रिसर्च कर लिया। तो मैं थोड़ा आंकड़ों पे बात करूंगा, थोड़ा राष्ट्रपिता को होने को लेके बात करूंगा, और सबसे ज़्यादा अगर आप लोग सवाल जवाब करेंगे तो सवालों के जो जवाब होते हैं उसमें सबसे कायदे से बात हो पाती है। वन वे ट्रैफिक में तो कितना कोई चलेगा। शुरुआत सबसे अंत से कर लेते हैं, राष्ट्रपिता का मतलब क्या होता है। कोई भी देश जो होता है वो दो चीजें होता है और दोनों समानांतर चलती हैं। एक तो देश एक भौगोलिक इकाई होता है, जगर जगर्फिकल एंटाइटी होता है। आपसे कहा जाएगा भारत, तो आपके दिमाग में तुरंत एक नक्शा उभर जाएगा, उत्तर में कश्मीर, दक्षिण में कन्याकुमारी, पूरब में आसाम और उसके आगे की जगहें, इधर आपका पाकिस्तान, पंजाब और महाराष्ट्र, और ये सारा कुछ एक पूरा नक्शा आपके दिमाग में, जो हिंदुस्तान का नक्शा आपने बचपन से पढ़ा और देखा है, वो उभर जाएगा। लेकिन उसके साथ साथ एक तिरंगा भी उभरेगा, तीन रंगों का एक झंडा जिसके बीच में अशोक चक्र है। झंडे की जरूरत देश को क्यों पड़ती है? क्यों रूस का झंडा जब यूएसएसआर था तो लाल होता है और उस पर हंसिया हथौड़ा होता है? क्यों यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका का जो नक्शा होता है उस पर इतने सारे कलर होते हैं? ऐसे ही नक्शे नहीं बन जाते हैं। क्यों कांग्रेस की सभाओं में बरसों बरस इस बात पर बहस चलती रही कि हमारा नक्शा कैसे होना चाहिए?
हमारा झंडा कैसा होना चाहिए? जो हमारा झंडा होता है, किसी भी संगठन का, किसी भी देश का जो झंडा होता है, दरअसल वो हमारा आइडियोलॉजिकल, वैचारिक हमारा प्रतीक होता है। और यही जो मैं बात कह रहा हूं कि देश एक तरफ भौगोलिक इकाई होता है, दूसरी तरफ वो एक विचारधारात्मक इकाई भी होता है। जब आप सुनते हैं अमेरिका, मैं भी अमेरिका नहीं गया हूं, हो सकता है इसमें से बहुत सारे लोग नहीं गए हों, तो आपके दिमाग में क्या आता है? जगमगाती सड़कें, जगमगाते बड़े-बड़े कसीनो, बड़ी-बड़ी बिल्डिंग, ये सारा कुछ। लेकिन जब आप श्रीलंका सुनते हैं तो आपके दिमाग में क्या आता है? अगर आप बहुत धार्मिक हैं तो हो सकता है भगवान राम की आपको याद आ जाए, और या फिर समंदर याद आएगा, प्राकृतिक स्थान याद आएंगे। किसी भी देश को याद कीजिए आप, तो उसके नक्शे के अलावा उस देश की जो अंतर्वस्तु है वो भी आपको याद आती है। यानी मैं कहना चाह रहा था कि हिंदुस्तान, भारत, इंडिया, ये एक आइडियोलॉजिकल एंटाइटी भी है। हजारों साल पुराना हमारा देश है, इसमें कोई दो राय नहीं है। खुद महात्मा गांधी इस हजारों साल की जो परंपरा थी, जिसमें बुद्ध भी आते हैं, जिसमें बाकी लोग भी आते हैं, उसी से तो अनुप्राणित थे। महात्मा गांधी भी गीता ही तो पढ़ते थे, वो गीता हजारों साल की परंपरा में ही तो है। महात्मा गांधी बुद्ध की बात करते थे, वो हजारों साल की परंपरा में तो है। महात्मा गांधी अगर कुरान से भी पढ़ते थे तो वो उसी से तो अनुप्राणित था कि इस देश में मुसलमान भी आए बारहवीं तेरहवीं शताब्दी में, और पंद्रहवीं चौदहवीं शताब्दी होते होते इस देश का हिस्सा बन गए। उनके बहुत सारे धार्मिक स्थल ही नहीं बने यहाँ पर, कितने सारे कवि, लेखक, विचारक, ये सारे के सारे पैदा हुए और इन सब से मिलकर एक भारतीय संस्कृति बनी जिससे महात्मा गांधी अनुप्राणित थे। लेकिन अंग्रेजों के आने के बाद और अंग्रेजों से जो हमारा मुक्ति संग्राम चला, चाहे वो अठारह सौ सत्तावन का पहला विद्रोह हो, आप उसको प्रथम स्वाधीनता संग्राम कहना चाहें, महाविद्रोह कहना चाहें, विद्रोह कहना चाहें, वो आपकी आइडियोलॉजिकल पोजीशन पर डिपेंड करेगा। लेकिन चाहे अठारह सौ सत्तावन की बात हो या अठारह सौ सत्तावन से लेके 1857 से लेके 1947 की जो हमारी लड़ाई है, वो दो स्तरों पे चली। पहली लड़ाई तो ये चली कि अंग्रेजों को देश से बाहर करना है, और दूसरी और उतनी ही बड़ी लड़ाई इस बात की थी कि अंग्रेजों के जाने के बाद किस तरह का देश बनाना है। इसी पर तो सारी लड़ाई थी कि किस तरह का देश बनाना है। किसी को लगता था हिंदू राष्ट्र बनाना है, किसी को लगता था मुस्लिम राष्ट्र बनाना है, लेकिन इस देश की जो मुख्य धारा बनी, मैं धाराओं पर बात करूंगा, उस देश ने यह फैसला किया, जो आप लोग अभी संविधान का प्रस्तावना संविधान की पढ़ रहे थे, मैं कोशिश कर रहा था साथ-साथ उसको पढ़ने की, लेकिन फिर मैंने हार मान ली। मैंने कहा मराठी का उच्चारण भी इतना आसान नहीं है कि तुरंत तुरंत आप सीख लो। तो वो जो पूरा संविधान की प्रस्तावना आप पढ़ते हैं, वो वही वैचारिक अवधारणा थी जो इन डेढ़ सौ सालों से अधिक के संघर्ष में बनी। आज़ादी की लड़ाई में तीन धाराएं बेसिकली आप मान सकते हैं। पहली धारा गांधी और नेहरू की धारा थी, लोकतांत्रिक सर्वधर्म समभाव और इस तरह की, जो दादा भाई नौरोजी और उनके और पहले से शुरू होती है। और फिर आप जितने नाम गिनाना चाहें, नाम गिनाने की दिक्कत यह है कि आजकल लोग कहते हैं उनका नाम नहीं लिया, तो आप जितने नाम गिनाना चाहें, आप सरदार पटेल को उसमें ले लें, आप सुभाष bose को उसमें ले लें, आप मौलाना अबुल कलाम आज़ाद को उसमें ले लें, आप जितने नाम गिनाना चाहें। एक ये धारा थी जो सशस्त्र क्रांति की बात नहीं करती थी, अंग्रेजों से राजनीतिक संघर्ष करके सत्ता लेने की बात करती थी, और इसने लोकतंत्र और सर्वधर्म समभाव को एक मूल्य की तरह स्थापित किया आज़ादी की लड़ाई में। दूसरी धारा भगत सिंह और क्रांतिकारियों की थी, जो सशस्त्र संघर्ष की बात करती थी, धर्मनिरपेक्षता की बात करती थी, और जिस लोकतंत्र की बात करती थी वो लोकतंत्र गांधी के लोकतंत्र से थोड़ा अलग था इस मामले में कि वो मजदूरों की सत्ता की बात करती थी। लेकिन तीसरी धारा जो थी, जिसमें मैं मुस्लिम लीग और हिंदू महासभा को एक साथ ले ले रहा हूं, क्योंकि ये एक साथ ऐसा नहीं है कि सिर्फ 1942 में आए थे। जब नेहरू ने पूर्ण स्वराज्य की बात की, रावी के तट पर यह प्रतिज्ञा ली गई पूर्ण स्वराज की, उसके पहले का एक, एक साल का आप पूरा डेवलपमेंट देख लीजिए। डोमिनियन स्टेटस की बात करते हैं इरविन, तो तुरंत जिन्ना भी खुश हो जाते हैं और और हिंदू महासभा के लोग भी खुश हो जाते हैं। फिर उसके बाद मीटिंग करते हैं उनके साथ, पूरी कोशिश करते हैं कि कांग्रेस का जो कार्यक्रम है उसमें पूर्ण स्वराज्य शामिल ना होना होने पाए, और वहां से लेके इनकी संगत 1942 और उसके बाद भी चलती है, जो धर्म आधारित देश बनाना चाहते थे, जो एक ऐसा देश बनाना चाहते थे जिसमें एक धर्म का असर हो। अगर विनायक दामोदर सावरकर के सपनों का हिंदुस्तान बनता, भारत बनता, तो उसमें हिंदुओं का प्रभुत्व होता, सवर्णों का प्रभुत्व होता, और मुस्लिम और बाकी सारे जो हैं वो सारे के सारे सेकेंड ग्रेड सिटीजन बनते। अगर जिन्ना साहब पूरे हिंदुस्तान पे काबिज हो जाते तो हिंदू और बाकी सारे सेकेंड ग्रेड सिटीजन बन जाते। यानी देश के नागरिकों में फर्स्ट ग्रेड और सेकेंड ग्रेड करने का ये जो पूरा का पूरा आंदोलन था, मैं उसको एक धारा में ले रहा हूं। ये सांप्रदायिक आंदोलन था जिसने ना आज़ादी की लड़ाई के लिए संघर्ष किया और ना ही इस देश में लोकतंत्र का कभी समर्थन किया। जब 1950 में हमारा लोकतंत्र आकार ले रहा था, 26 जनवरी को जब हम अपना संविधान पेश कर रहे थे, तो ये वो लोग थे जो मातम मना रहे थे, जो मनुस्मृति की बात कर रहे थे, जो डॉक्टर अंबेडकर को गालियां दे रहे थे, आरक्षण का विरोध कर रहे थे। हिंदू कोड बिल आने पर एक बार फिर आ, आ, गीता प्रेस को पुरस्कार मिला है और गीता प्रेस ने उस समय पूरा एक अभियान चलाया था डॉक्टर अंबेडकर के खिलाफ कि हिंदू कोड बिल बनाकर ये पूरी हिंदू सभ्यता को नष्ट कर रहे हैं वगैरह वगैरह।
तो मैं कहना यह चाह रहा था कि इन सब के बरक्स इस देश ने जिसका साथ दिया, कांग्रेस, उस जमाने की कांग्रेस, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, गांधी, नेहरू और जो जितने नाम आप लेना चाहें ले सकते हैं, ये सारे वो लोग थे जो जिन्होंने भारत के लिए एक आइडियोलॉजिकल आधार तैयार किया। और ये आइडियोलॉजिकल आधार जो है वो संविधान के रूप में हमारे सामने आता है। तो संविधान हमारा आइडियोलॉजिकल इंटाइटी है, विचारधारात्मक अवरचना है हमारी संविधान, जो भारत देश की भौगोलिक संरचना के साथ साथ चलता है। दोनों को अगर आप अलग कर देंगे तो इंडिया that is Bharat से शुरू होने वाला जो संविधान का पूरा मामला है और देश का पूरा मामला है वो साफ साफ दिखाई नहीं देगा। तो जब हम राष्ट्रपिता की बात करते हैं तो उस भौगोलिक एंटाइटी का कोई बाप नहीं हो सकता। कश्मीर से लेके कन्याकुमारी या आसाम से लेके पंजाब तक जो हमारा हिंदुस्तान फैला हुआ है वो कोई जैविक इकाई नहीं है कि उसका कोई बाप हो जाएगा। लेकिन जो ये विचारधारात्मक हिंदुस्तान है, जिसके अंदर सर्वधर्म समभाव का भाव विन्यस्त है, जिसके अंदर लोकतंत्र का भाव विन्यस्त है, जिसके अंदर समाजवाद की वो कल्पना है जो गांधी की कल्पना में किस तरह से सामने आती है कि विकास की कोई भी योजना तभी आप उसको उचित मानिए, सही मानिए, जब आखिरी पंक्ति में बैठे व्यक्ति तक वो विकास पहुंच जाए। इस तरह के समाजवाद की जो बात आती है, जातिहीन समाज की जो बात आती है, इस तरह से जो हमारी विचारधारात्मक हमारा देश बनता है, उसके पितृपुरुष के रूप में महात्मा गांधी को माना गया। यहां भी विवाद हो सकता है। डॉक्टर अंबेडकर गांधी को बहुत पसंद नहीं करते थे और शायद ही कोई मूर्ख होगा जो ये कह सके कि भारत के संविधान के निर्माण में या भारत के विचारधारात्मक निर्माण में डॉक्टर अंबेडकर को आप किनारे कर सकते हैं। कोई मूर्ख कह सकता है, कोई पागल कह सकता है, सामान्य आदमी तो नहीं कह सकता। डॉक्टर डॉक्टर अंबेडकर से जो असहमत होगा वो भी नहीं कह सकता है। आप कहेंगे डॉक्टर डॉक्टर अंबेडकर तो गांधी के कोई बहुत साथ चलते नहीं हैं, तो फिर गांधी को उनका भी पिता कैसे मान लिया जाए? फिर मैं आपको लेके जाऊंगा 1932, 1932 कराची अधिवेशन कांग्रेस। कांग्रेस के कराची अधिवेशन से जो कुछ निकल के आया है, लाहौर अधिवेशन था शायद ना, मैं, मैं भूल रहा हूं, लाहौर अधिवेशन था 1932 का, यस। 1932 वाले अधिवेशन से जो कुछ निकल कर आया है, जो उसके बाद कांग्रेस का डॉक्यूमेंट है, आप उसको उठाकर देख लीजिए, आपके समझ में आएगा कि दरअसल हमारा जो संविधान निर्मित हुआ पूरा का पूरा, उसकी प्रस्तावना 1932 में लिखी जा चुकी थी। एक व्यक्ति एक वोट का सिद्धांत 1932 में लिखा जा चुका था कि जब भारत आजाद होगा, हमारा जो संविधान निर्मित होगा उसमें एक व्यक्ति एक वोट का सिद्धांत होगा।
जातिहीन समाज की बात हो, धर्मों के आधार पर भेदभाव न करने की बात हो, समाजवादी समाज की स्थापना की बात हो, ये सारी चीजें कांग्रेस के 1932 के डॉक्यूमेंट में आ जाती हैं। और गांधी ये जानते थे कि इन सारी चीजों को तकनीकी तरीके से सबसे खूबसूरत कोई लिख सकता है तो वो व्यक्ति लिख सकता है जो मेरे खिलाफ तो है लेकिन इस देश की बहुसंख्या के साथ है, यानी बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। इसीलिए प्यारेलाल जी का जब आप संस्मरण पढ़ते हैं तो आप जानते हैं कि जब संविधान सभा में यह हुआ कि ड्राफ्टिंग कमेटी का चेयरपर्सन किसको बनाना है, तो नेहरू और पटेल दोनों को परसू किया बाकायदा महात्मा गांधी ने कि डॉक्टर अंबेडकर को इस पोस्ट के लिए मनाओ। ये एक पक्ष है, केवल गांधी की महानता मैं नहीं बता रहा हूं। दूसरा पक्ष यह है कि जब यह मौका मिला तो ये जानते हुए कि लीडरशिप में जवाहरलाल नेहरू हैं, सरदार पटेल हैं, मौलाना अबुल कलाम आजाद हैं और गांधी अभी जिंदा हैं, डॉक्टर अंबेडकर ने सारे पुराने भेदभाव भुलाकर संविधान सभा में यह पद संभाला। और उसके बाद की कहानी इतिहास है, सब जानते हैं कि पूरी ताकत लगाकर संविधान सभा के भीतर यह भी कहना गलत गलत होता है कि डॉक्टर अंबेडकर ने संविधान लिख दिया, और यह कहना उससे भी ज्यादा गलत होता है कि डॉक्टर अंबेडकर का संविधान में कोई रोल नहीं था। वो एक टीम वर्क था जिसमें एक डिपार्टमेंट के लीडर डॉक्टर अंबेडकर थे और उसको शानदार तरीके से उन्होंने निभाया। मैं थोड़ा सा क्लियर कर दूं इस पर, क्योंकि कई बार कंफ्यूजन हो जाता है। कल्पना कीजिए कि अंबेडकर रोज दस पेज लिख के आते, बहुमत कांग्रेस के पास था, नेहरू के पास था। नेहरू कह देते नहीं ये दस पेज नहीं लागू होगा, हाथ उठवाया जाता, हाथ कांग्रेस के पक्ष में उठते। और उस जमाने में कितने ज्यादा ब्राह्मणवादी लोग अंदर बैठे हुए थे, ये तो हिंदू कोड बिल ने साबित कर दिया। तो वो जो पूरा काम था वो टीम वर्क था। रात भर कांग्रेस कार्यकारिणी की मीटिंग चलती थी, नेहरू रात को चार बजे तक काम करते थे कांग्रेस कार्यकारिणी की मीटिंग में, सुबह नौ बजे तैयार होकर संविधान सभा में पहुंच जाते थे। और ये जो संविधान का खूबसूरत प्रस्ताव, संविधान की खूबसूरत प्रस्तावना यहां पढ़ी गई है, वो जवाहरलाल नेहरू की लिखी हुई है। इसीलिए मैं कह रहा था कि ये जो पूरी टीम थी जिसने अपने भेदभाव भुलाकर उस समय साथ में कंधे से कंधे मिलाकर काम किया, इस टीम के पितृपुरुष साबित होते हैं गांधी, क्योंकि संविधान सभा से बाहर बैठे थे लेकिन जो संविधान लिखा जा रहा था उस पर नजर रख रहे थे और चाहते थे कि उस समय देश के जितने भी योग्य लोग हैं वो सारे लोग उसमें शामिल हो, चाहे वो कांग्रेस के कार्यकर्ता हों या कांग्रेस के विरोधी हों, चाहे उन्होंने गांधी को प्यार किया हो, चाहे गांधी को गाली दिया हो। जब राष्ट्र का निर्माण हो रहा है तो सबको होना चाहिए। इसीलिए उसमें श्यामा प्रसाद मुखर्जी भी थे, उसमें डॉक्टर अंबेडकर भी थे, और मैं कितने नाम यहां पे गिनाऊं। ये थी हमारी राष्ट्र की संकल्पना, विरोधी विचारों को भी साथ लेकर चलने की ये थी संकल्पना जिसके पितृपुरुष थे महात्मा गांधी, और यही वजह थी कि उनको राष्ट्रपिता कहा गया। लेकिन इतिहास में जाएंगे तथ्य बड़े मजेदार होते हैं। राष्ट्रपिता इस दौरान उनको नहीं कहा गया, राष्ट्रपिता संयोग से उनको कह दिया गया। 1942 का टाइम था, 22 फरवरी उन्नीस को बयालीस, उन्नीस सौ बयालीस आप ही का पुणे शहर था। आगा खान महल में गांधी जी गिरफ्तार थे। 22 फरवरी 1942 को बा का देहांत हो गया, कस्तूरबा का देहांत हो गया, और उसके पहले ही प्यारे लाल, अरे क्या नाम, महादेव देसाई जी का देहांत हो चुका था। subhash chandra bose थे जापान में। अच्छा, subhash chandra bose का भी मामला ना बड़ा इंटरेस्टिंग है। एक समय जब गांधी जी ने यह कहना शुरू किया कि अगर जापान की सेना हिंदुस्तान के अंदर आती है तो कांग्रेस का एक एक सिपाही उनसे लड़ेगा, तो सुभाष बाबू बड़े नाराज थे। लेकिन ये वो दौर था, मैं उस पर भी बात करूंगा क्यों नाराज थे, गांधी के कहने की क्या वजह थी। ये वो दौर था जब सुभाष जी के दिमाग में ये प्लान बन रहा था कि उधर जापान की सहायता से आजाद हिंद फौज हिंदुस्तान में प्रवेश करेगी, इधर भारत छोड़ो आंदोलन चल रहा है, देश भर में विद्रोह हो रहा है, भारत छोड़ो आंदोलन के लोग अंदर विद्रोह कर देंगे, अंदर से दबाव पड़ेगा, बाहर से सेना आएगी, अंग्रेजों को छोड़कर भागना पड़ेगा। तो वो गांधी जी से लगातार ये कह रहे थे कि आप जो है हमारे इस अभियान में साथ दीजिए। गांधी जी ना साथ देने की बात करते हैं ना विरोध करके करने की बात करते हैं। उस समय का मुझे तो कम से कम कोई पत्र मिला नहीं, लेकिन जो घटना है वो सुनिए। तो बा के देहांत के बाद subhash chandra bose ने एक पत्र लिखा और उस पत्र में पहली बार mother of our national people लिखा, राष्ट्रीय जन की मां, जिसको अगर आप थोड़ा छूट ले लें तो राष्ट्रमाता जैसा हो जाता है। यह सुभाष बाबू ने लिखा, बात आई गई हो गई, ना उनके लिए राष्ट्रमाता प्रचलित हुआ ना बा-, bapu के लिए राष्ट्रपिता प्रचलित हुआ। इसके ढाई साल बाद एक और पत्र है और उस पत्र में वो लिखते हैं father of our nation, Gandhi ji के लिए फादर ऑफ our nation, इसका सीधा अनुवाद होता है राष्ट्रपिता। तो अगर किसी को यह दिक्कत है कि राष्ट्रपिता किसने कहा, तो तीन केसेज हो चुके हैं। एक आरटीआई लगी थी जिसके जवाब में बीजेपी की सरकार ने कहा कि किसी भी सरकार ने कभी जो है उनको राष्ट्रपिता का दर्जा नहीं दिया है। कांग्रेस की जब गवर्नमेंट थी, आगरा के एक स्टूडेंट ने पत्र लिखा था बाकायदा मनमोहन सिंह जी को और प्रतिभा पाटिल जी को, तो उसके जवाब में गृह मंत्रालय ने लिखा कि सरकारी जो है कोई ऐसा नियम नहीं है जिसके तहत इस तरह का कोई उपाधि दी जा सके। उसके बाद सुप्रीम कोर्ट में एक पीआईएल, पीआईएल लगाई गई। उस पीआईएल में कहा गया कि महात्मा गांधी को ऑफिशियली राष्ट्रपिता कहा जाए। तो बोबाड़े साहब उस समय सुप्रीम कोर्ट के जज थे, बोले वो राष्ट्रपिता तो हैं, लेकिन जो संविधान बना है उस संविधान में ऐसा कोई प्रावधान नहीं है जिससे किसी को राष्ट्रपिता कहा जा सकता है।
एक और बात है कि अगर एक अध्यादेश आ ही जाए कि कल से उनको पिता कहना है, तो क्या हम आप पिता मान लेंगे? क्या ये देश पिता मान लेगा? कानूनों से, संविधानों से इस तरह की चीजें तय नहीं होती हैं। देखिए, अपना जो देश है ना, उसमें एक खूबी है, और मैं इसलिए कह सकता हूं कि इस देश को मैंने काफ़ी कायदे से घूम लिया है, पिछले पाँच सात सालों में काफ़ी जगहों पे जा चुका हूं। हम अपने बड़ों को या जिनको सम्मान करते हैं ना, उनको नाम से नहीं बुलाते हैं। जैसे डॉक्टर साहब के सामने मैं खड़ा होऊंगा तो इनका नाम मेरे मुंह से निकलेगा ही नहीं, या तो मैं दादा कहूंगा या डॉक्टर साहब कहूंगा, क्योंकि सम्मान है। गांव में कोई बड़ा बूढ़ा होता है तो उसको भी हम ऐसे बाबा, दादा, फलाना इस तरह के नाम से बुलाते हैं। कश्मीर में जब बहुत ज़्यादा शेख अब्दुल्ला साहब की धाक थी तो उनको बाबे कश्मीर कहा जाता था, कश्मीर के पिता, और उसी के साथ साथ उनकी पत्नी को मादरे कश्मीर कहा जाता था, कश्मीर की माँ। ऐसे उदाहरण मैं देश भर में आपको दे सकता हूं। तो गांधी जी के साथ एक बात मैं आपको बता दूं कि गांधी जी का लिखा और गांधी जी के ऊपर लिखा जितना अवेलेबल है उसको एक जगह रखने के लिए चार पांच कमरे का बेडरूम चाहिए, इतना हो चार पांच बेडरूम का घर चाहिए, तब सारी किताबें इकट्ठा हो पाएंगी। आप सारी पलट लीजिएगा। पूरी आज़ादी की लड़ाई के दौर में कोई ऐसा नहीं था जो उनको गांधी कह के बुलाता हो। केवल डॉक्टर अंबेडकर, जिन्ना साहब और सावरकर, ये तीनों लोग उनको मिस्टर गांधी कहते थे, वो भी मिस्टर आगे लगा के कहते थे। इसके अलावा गांधी का जो सबसे प्रसिद्ध नाम था वो बापूजी था। गुजरात बगल में है, आप जानते हैं, पिता को bapu कहने की परंपरा है। वहीं वहां जब थे तो भतीजे भी थे, अपने लड़के भी थे और साथ के लोग थे अफ्रीका में, तो उनको बापूजी कहा जाना शुरू हुआ। लौट के आए तो यहाँ लोगों ने बापूजी कहना शुरू कर दिया और कस्तूरबा तो बा बनी गई। अगर मैं कहूँ कस्तूर तो कोई समझ ही नहीं पाएगा किसकी बात कर रहा हूँ, कस्तूरबा कहे बिना उनका नाम ही पूरा नहीं होता है। तो आप युवा जवाहरलाल नेहरू या सरदार पटेल या इन सारे लोगों के पत्र अगर आप देखेंगे तो वो गांधी को डियर बापूजी लिखते हैं। उसके बाद हो गया चंपारण, सूट पहले ही उतर गया था हिंदुस्तान आके, चंपारण गए तो पजामा कुर्ता भी उतर गया, लंगोटी में आ गए। और जो भोजन था उनका आप जानते ही हैं, अक्सर एक टाइम भोजन करना, शाकाहारी भोजन करना, सुबह भजन करना, शाम को भजन करना, तो महात्मा टाइप के दिखने शुरू हो गए थे। बिहार में तो बहुत सारी उनको लेके कहानियां चलती हैं कि नदी के पास से जा रहे थे तो नदी का पानी सूख गया या नदी के ऊपर पैर करके चले गए, और तमाम चमत्कार लोगों ने जोड़ लिए जो जिसको गांधी ने कभी इंडोर्स नहीं किया, लेकिन लोगों ने जोड़ लिए, तो उनका नाम पड़ गया महात्मा। और मोहनदास करमचंद हो गया गायब, महात्मा गांधी ही उनको लगातार कहा गया। जो उनका हत्यारा था गोडसे, उसका बयान भी अगर आप देखेंगे तो वो गांधी कहने की हिम्मत नहीं कर पाता है। उस बयान में भी वो उनको गांधी जी कहता है, जिसकी हत्या की है उसने, उसको भी वो गांधी जी कहता है। ये भी मेरे ख्याल से दुनिया का इकलौता उदाहरण होगा कि जिससे आप इतनी नफरत करते हैं कि उसकी हत्या कर दें, उसको भी जी लगाए बिना नहीं कह सकते हैं। ये सारे किस्से मैं उन लोगों को सुना रहा हूं जो सब जानते हैं, फिर भी इसलिए सुना रहा हूं कि ये सम्मान किसी संविधान से अर्जित नहीं किया जाता है।
ये संविधान किसी नियम से अर्जित नहीं किया जाता है, ये संविधान किसी पुलिस थाने से निकले ऑर्डर से अर्जित नहीं किया जाता है। वो तो जब तक पुलिस का दरोगा है तब तक चलेगा, जाएगा तो वो चला जाएगा। ये संविधान ऐसे अर्जित किया जाता है जिसमें आप अपना पूरा जीवन गला देते हैं एक सिद्धांत की रक्षा के लिए, एक जो आपका लक्ष्य है उस पर चलने के लिए। जब लोगों को भरोसा होता है कि आपने वो जीवन जिया है जो जीवन वाकई दूसरों के लिए जिया गया है, जिसमें वाकई स्वार्थ की कोई जगह नहीं है, जिसमें आपने गलतियां भले की हैं लेकिन सही रास्ते पे चलते हुए की हैं। आप पहाड़ पे चढ़ने की कोशिश कर रहे थे, उसमें आप एक आध बार फिसल गए, कोई बुरा नहीं मानता है, सब कहते हैं कि एक संघर्ष कर रहा था। शराब पी के नाली में गिर गए तो कोई सम्मान नहीं करता है। तो गांधी का जो जीवन था उसमें उन्होंने ये सम्मान अर्जित किया था और इसीलिए जब देश आजाद हुआ, संविधान के निर्माण की प्रक्रिया शुरू हुई, तो उनके लिए जो राष्ट्रपिता का संबोधन subhash chandra bose ने दिया था कभी, वो संबोधन दोबारा से प्रचलित हो गया। अब आप आखिरी बात कह के मैं बात खत्म कर रहा हूं। कितना आसान था गांधी के लिए, गांधी तो खैर नहीं करते, लेकिन सरदार पटेल, जवाहरलाल नेहरू, मौलाना अबुल कलाम आजाद सब तो उनके शिष्य ही थे। कितना आसान था कि संविधान में दो नियम बना देते। एक नियम बना देते कि मोहनदास करमचंद गांधी को राष्ट्रपिता गांधी ही कहा जाएगा। दूसरा नियम बना देते कि इनकी आलोचना करना ब्लास्फेमी है। ये दो नियम बनाना कितना आसान काम था। सत्तर साल तो चला होता, उसके बाद जो होता देखा जाता। यह बात मैं क्यों कह रहा हूं? क्योंकि जो लोकतंत्र हमारे यहां स्थापित हुआ, जो अभिव्यक्ति की आजादी हमको मिली, जिस तरह का सर्वधर्म समभाव का, सेकुलरिज्म का सिद्धांत था, उसके बावजूद उन लोगों को जो इसके खिलाफ थे, जो गांधी को गालियां दे रहे थे, जो नेहरू को गालियां दे रहे थे, उनको भी काम करने की और अपनी गंदी विचारधारा फैलाने की आजादी तभी मिली क्योंकि संविधान ने अभिव्यक्ति का आधार दिया, अभिव्यक्ति का अधिकार दिया था, लोकतंत्र दिया था। तो जिस राष्ट्र के पिता गांधी हैं, उसी राष्ट्र ने आपको यह अधिकार दिया था कि सत्तर साल तक आप अपने पंख पसार सकें। वरना कितना आसान था उस संविधान में ऐसे नियम बनाना। नियम तो यह भी बन सकता था कि कांग्रेस के अलावा कोई और सत्ता में आएगा नहीं, कोई बड़ी बात नहीं थी। पाकिस्तान में तो पहले बना ही था कि मुस्लिम लीग इकलौती रूलिंग पार्टी होगी, बाद में संविधान वगैरह जो बना वो बना। कांग्रेस के लिए ज़्यादा आसान था क्योंकि उसका बेस बहुत बड़ा था और उस समय विपक्ष की आप हालत देख लीजिए, किसी को पाँच सीटें मिलती थी, किसी को पंद्रह सीटें मिलती थी, तो क्रश करना भी बड़ा आसान था। लेकिन वही हमारा पूरा डेढ़ सौ सालों के इतिहास में, डेढ़ सौ सालों के संघर्ष में विकसित हुई हमारी विचारधारा थी, जो अभिव्यक्ति की आज़ादी की बात करती थी, जो लोकतंत्र की बात करती थी, जो विरोधी विचार के सम्मान की बात करती थी, <coughs> जिसके तहत वो विचार भी पल्लवित हुए, पुष्पित हुए जो गांधी के खिलाफ थे और आज सत्ता तक पहुंचे।
और वही लोकतंत्र, वही डेमोक्रेसी, वही लोकशाही, वही अभिव्यक्ति की आजादी है जिसके चलते सत्ता से बाहर भी जाएंगे। यह है लोकतंत्र की खूबसूरती, यह है हमारे भारत की खूबसूरती। और इस खूबसूरती के, इस वैचारिक खूबसूरती के पितृपुरुष के रूप में महात्मा गांधी को राष्ट्रपिता कहा जाता है।